ये आज का हमारा जो विषय podcast का वो है cucumber mosaic virus disease का मैनेजमेंट। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट विषय है क्योंकि रेनी सीज़न में जबकि क्लाउडी वेदर होता है, ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होती है, डेजलिंग रेन होती है और अभी घास उगे है, खरपतवार बहुत है, तो ऐसे सिचुएशन में सीएमवी का प्रकोप बढ़ता है। दूसरा, अभी प्लांटेशन भी हो चुका है, मतलब सोयाबीन लग चुका है, मूंग है, चौली है और वेजिटेबल्स है, ये सारे प्लांटेशन भी निसर्ग में हैं और इसके कारण सीएमवी का प्रकोप बढ़ने का जो टाइम है, जो समय है, वो है जुलाई, अगस्त, सितंबर और वैसे जनवरी, फरवरी, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये तीन महीने। तो इस समय में सीएमवी का प्रकोप बढ़ता है और इसलिए सीएमवी का प्रकोप ना बढ़े और सीएमवी को हम कैसे उसके ऊपर कंट्रोल रखें, ये आज हमें इस एपिसोड में देखना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो हम इस बात को समझते हैं कि सीएमवी के बढ़ावे के लिए कौन से कौन से फैक्टर है जिसके कारण सीएमवी बढ़ता है, कौन सा किस प्रकार का वेदर है जिसमें सीएमवी बढ़ता है। <coughs> जैसे कि हमने आपको बताया कि क्लाउडी वेदर, डेजलिंग रेन, झिमझिम बारिश, वातावरण में घास होना, फसल होना, ये सीएमवी के बढ़ने के लिए ये मौसम अनुकूल होता है। दूसरा है कि जब सीएमवी हम कई सालों से इसकी चर्चा कर रहे हैं, जैसे सीएमवी 1947 में आया, सीएमवी 1943 में आया, सीएमवी 1964 में आया, सीएमवी 1967 में आया, सीएमवी 1980 में आया, सीएमवी 1882 में आया। उसके बाद में सीएमवी नियर अबाउट 2000 साल में जलगांव के केराला गांव में आया, दापोरा गांव में आया। इस प्रकार का सीएमवी का यदि इतिहास हम देखते हैं तो ये बहुत और काफ़ी पुराना सीएमवी का इतिहास है। लेकिन क्या अभी बाकी देशों में जहां सीएमवी का प्रकोप था, जैसे कि चाइना है, ताइवान है, ऑस्ट्रेलिया है, फिलीपींस है, ये सारे देश आज से करीबन 25-30 साल पहले, 40 साल पहले वहाँ सीएमवी का प्रकोप था, लेकिन आज वहाँ सीएमवी का प्रकोप नहीं है। तो इसकी क्या वजह है कि ये देश सीएमवी फ्री है और हमारा केला उत्पादक सीएमवी से बड़ा चिंतित है। इस साल तो आप देखेंगे कि कई सारे किसान बंधुओं ने अप्रैल, मई, जून में प्लांटेशन करने का निर्णय लिया ताकि हम सीएमवी से बचे। तो हम हर साल इस प्रकार से सीएमवी से डर के और हम हमारा प्लांटेशन बदल नहीं सकते और इसलिए सीएमवी का प्रभावी नियंत्रण क्या है ये हमको देखना जरूरी है। सीएमवी कहाँ से आता है ये देखना जरूरी है। साल भर सीएमवी कहाँ होता है ये भी देखना जरूरी है।
<coughs> और इसलिए सीएमवी साल भर कोई ना कोई होस्ट के ऊपर बैठा रहता है। यदि सीएमवी के होस्ट की बात आप करेंगे कि सीएमवी होस्ट मतलब किस पौधे के ऊपर सीएमवी होता है, तो इसके वातावरण में 1200 होस्ट है जिसके ऊपर सीएमवी रहता है। आप सभी के जानकारी के लिए मैं कुछ होस्ट के नाम आपको बताऊंगा, कुछ खरपतवार का नाम आपको बताऊंगा, कुछ घास का नाम आपको बताऊंगा। जैसे कि वो हम चिला की सब्जी बोलते हैं, ये सीएमवी का होस्ट है। जैसे कामेलिना है, सीएमवी का होस्ट है, जिसको हम केना बोलते हैं, केनपट बोलते हैं, ये सीएमवी का होस्ट है। जैसे धतूरा है, ये सीएमवी का होस्ट है। तरोटा है, ये सीएमवी का होस्ट है। इस प्रकार के कई सारे घास, वीड्स, ये सीएमवी के होस्ट हैं। यदि हम फसलों की बात करें तो इसका नाम ही सीएमवी है, कुकुम्बर मोज़ेक वायरस है। तो टरबूजा है, खरबूजा है, लौकी है, गिलका है, ये सारे जो है, दूधी है, कोड़ा है, <clears throat> ये सारे सीएमवी के होस्ट है। यदि हम हर दूसरे फसल की बात करेंगे तो चिली है, सोयाबीन है, चौली है, मूंग है, मक्का है, कॉटन है, ये सोयाबीन के होस्ट है। तो इस प्रकार से करीबन 1200 होस्ट के ऊपर सियामी सालों साल उसके ऊपर उसका वास्तव्य होता है। दूसरी बात यदि हम देखेंगे तो क्या ये सीएमवी हवा से आ रहा, क्या ये सीएमवी पानी से आ रहा, क्या ये सीएमवी जमीन से आ रहा, क्या ये सीएमवी पौधों से आ रहा? तो ये पौधों से, जैन टिश्यू कल्चर पौधों से नहीं आ रहा है, जो 100% वायरस इंडेक्स है। ये हवा से भी नहीं आ रहा है, पानी से नहीं आ रहा है। आज तक ज़मीन से आने का कोई एविडेंस नहीं है, लेकिन इसके ऊपर रिसर्च चल रहा है कि सीएमवी शायद ज़मीन से भी फैल सकता है, ज़मीन में से कुछ माइक्रोब के माध्यम से भी फैल सकता है, इसके ऊपर रिसर्च चल रहा है। तो फिर सीएमवी फैलता कैसा है? तो सीएमवी ये अपने आप नहीं फैलता है, ये इन्फेक्टेड पौधों से, इन्फेक्टेड होस्ट से या इन्फेक्टेड banana से, ये जो disease मुक्त पौधा है, जो disease फ्री पौधा है, इसके ऊपर कीड़ों के माध्यम से आता है। फिर वो कीड़ कौन से हैं? तो सीएमवी के जो कीड़े फैलाने वाले उसको वेक्टर कहते हैं। तो ये जो ट्रांसमिशन करने वाले वेक्टर है, इनका नाम है आफिस गॉसिपी, इनका नाम है रैफेलोसिबम माइडस, इसका नाम है माइसस पर्सी। तो इस प्रकार के जो कीट है, चौड़ी के ऊपर का मावा, कॉटन के ऊपर, कपास के ऊपर का मावा, मेज के ऊपर का मावा, ये जो सकिंग पेस्ट है, जो जूस चूसते हैं, और ये हो ये जो वेक्टर है, कीड़ है, ये इन्फेक्टेड पौधों से सीएमवी को उठाते हैं जूस चूसते समय, और जब banana के पौधे के ऊपर जाके बैठे तो वहाँ जाके इसको छोड़ते हैं। इस प्रकार से सीएमवी का वेक्टर के माध्यम से प्रसार होता है। और इसलिए जब प्रसार हो गया, प्रसार होने के बाद में इन्फेक्शन आ गया, तो इस इन्फेक्शन को आप किस तरह से समझ सकते हैं?
तो सबसे पहले तो पौधे के ऊपर, पौधे के पत्ते के ऊपर इस प्रकार की व्हाइटिश येलोइश लाइन निर्माण होती है। ये लाइन ये मिडरिब से शुरू होती है, बराबर, और इस मिडरिब से निकल के ये आगे यहाँ तक फैलती है। ये इसका पहला सिम्टम है। दूसरा, पीछे से ये ऑयली स्पॉट बताता है, पीछे से ऑयली दिखता है। इसके बाद में इसके ऊपर इस प्रकार की ब्लैक कलर की, ब्राउन कलर की नेक्रोटिक डेवलपमेंट होती है और धीरे-धीरे पूरा पौधा सीएमवी के इस स्ट्रिप से येलो वाइटिश और नेक्रोटिक स्ट्रिप से, मतलब काले और ब्राउन कलर का डॉट से पूरा पौधा ये भर, पत्ता ये भर जाता है और इसी को हम सीएमवी के सिम्टम्स कहते हैं। दूसरे केस में आप देखेंगे तो सीएमवी के इसमें जो पौधा है उसका जो फ्लैगलिप है ये ऊपर से सड़ जाता है, उसको हार्ट रॉट कहा जाता है, सीएमवी का हार्ट रॉट। लेकिन यदि पौधा आप काटेंगे तो नीचे वो पत्ता हरा होता है, ये सीएमवी का दूसरा सिम्टम्स है। यदि हम कोई किसान बंधु सीएमवी वाला पौधा उखाड़ते नहीं है, निकाल के नहीं फेंकते हैं, और जब ये पौधा फ्लावरिंग करता है तो बहुत ही वीक बंच, एकदम वैरीगेटेड बंच, या उसके केले जो है छोटे-छोटे होते हैं, बंच का विकास नहीं होता है, डंठल तो ज़रूर मोटा होता है लेकिन छोटे-छोटे डिफॉर्म banana जाते हैं। ये सीएमवी का अंतिम जो फ्रूटिंग के ऊपर का सिम्टम्स है, इस प्रकार से इसको हम पहचान सकते हैं। तो फिर हमें यह देखना है कि इसका नियंत्रण क्या है, इसके नियंत्रण के मॉडल क्या-क्या बन हो सकते हैं और किस प्रकार से हम सीएम के ऊपर काबू कर सकते हैं। सबसे तो इम्पॉर्टेंट बात है कि किसान बंधु को ये ध्यान में लेना है कि सीएमवी ये पहले, दूसरे, तीसरे महीने में पौधे को ज़्यादा तकलीफ देता है और इसीलिए यदि ये पौधा रेनी सीजन में कोइंसाइड हो जाता है या नवंबर, दिसंबर, जनवरी में जलगांव जैसे डिस्ट्रिक्ट में, सोलापुर जैसे डिस्ट्रिक्ट में, नंदुरबार जैसे डिस्ट्रिक्ट में नवंबर, दिसंबर, जनवरी में भी इसका आने का संभावना होती है। तो किसान भाइयों, हम ये देख रहे थे कि सीएमवी की समस्या को हम किस तरह से मैनेज कर पाए। तो सबसे इम्पॉर्टेंट मुद्दा है कि यदि सीएमवी को पूरी तरह से कंट्रोल में लाना है तो सबसे पहली बात है कि हम कोई भी इन्फेक्टेड सकर्स का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि सकर्स को हम वायरस इंडेक्स पूरी तरह से नहीं कर सकते, उसका हम गारंटी नहीं दे सकते कि ये सीएमवी फ्री है या नहीं है। तो पहला मुद्दा है कि हम सीएमवी को सकर्स के माध्यम से कैसे नियंत्रित करें, सकर्स को ना यूज़ करके।
दूसरी बात हमको ध्यान में रखना है कि हमको टिश्यू कल्चर का पौधा यूज़ करना है। क्यों टिश्यू कल्चर का पौधा यूज़ करना है? क्योंकि जैन टिश्यू कल्चर जैसा पौधा 100% वायरस इंडेक्स है, 100% वायरस फ्री है, तो इसलिए टिश्यू कल्चर का पौधा हमको यूज़ करना है। जो देश थे, जिन जिन देशों में सीएमवी का प्रकोप आज से 30-40 साल पहले हुआ, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया है, ताइवान है, फिलीपाइंस है, चाइना है, तो इन देशों में सीएमवी कैसे कंट्रोल में आया? तो इन देशों में भी सीएमवी 100% 100% वायरस इंडेक्स पौधे यूज़ करके सीएमवी कंट्रोल में आया। दूसरी बात ये भी रही कि उन देशों में सीएम केले के साथ कपास, मक्का, वेजिटेबल इसकी farming नहीं हो रही थी, इसलिए सीएमवी के प्रसार को रोकने का तरीका उनको ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई, सीएमवी का प्रसार नहीं हुआ। तीसरी इम्पॉर्टेंट बात है कि हमको सबसे पहले ये बात ध्यान में रखनी है कि जब सीएमवी का पहला पौधा हमको दिखता है, हमारे पास फोरकास्टिंग होनी चाहिए। हमने ये समझ लेना चाहिए कि हर साल सीएमवी किस समय आता है, किस वातावरण में आता है, किस नैसर्गिक परिस्थिति में आता है। यदि यह अनुभव हमारे पास रहे तो हम सीएमवी से बच सकते हैं। दूसरी बात हमको ध्यान में रखना है कि सीएमवी जिस वेक्टर से फैल रहा है, जिस कीड़ों से फैल रहा है, तो क्या ये कीड़ों की संख्या बढ़ रही है। इसलिए sticky trap, yellow sticky trap हम एक 10 से 15 ट्रैप एक एकड़ में लगाए, उस ट्रैप के ऊपर कितने कीड़े बैठ रहे, हर हफ्ते में कीड़ों की संख्या कैसे बढ़ रही, ये हमें बताएगा कि वातावरण में कीड़ों की संख्या कैसे बढ़ रही। यदि ये हम समझे और कीड़ों का प्रबंध हमने किया, उसका नियंत्रण हमने किया, तो हम डेफिनेटली सीएमवी के ऊपर काबू कर सकते। तीसरी बात है कि हमको अर्ली डिटेक्शन होना है। बहुत बार किसान भाई कहते कि पाटिल सर सीएमवी अगले लास्ट हफ्ते तक कुछ नहीं था, इस हफ्ते में इतना सीएमवी आया। ऐसे नहीं होता है, अचानक से बढ़ गया ऐसे नहीं होता है, वो धीरे धीरे बढ़ता है। और इसलिए पहला पौधा हमारे यहाँ इन्फेक्शन कब हुआ ये ध्यान रखना जरूरी है। जब हमें ये समझ गया कि इसका ट्रांसमिशन शुरू हुआ, एक दो चार पाँच पौधे मिल गए, दिख गए, तो ये तुरंत हमने ध्यान में लेना है कि इसका प्रिवेंटिव मेजर हमको शुरू करना है। और इसलिए दूसरी बात यह है कि जब इन्फेक्टेड पौधा हमें दिखता है तो उसको तुरंत निकाल दीजिए। खेतों में यदि खरपतवार है, उसके होस्ट है, चीला की जैसी सब्जी है, केना है, कामेलिना है, इसको तुरंत निकालना है। बाहर बगल में कपास जैसी खेती है, कपास के ऊपर उसका बहुत बड़ा वेक्टर है, उसके ऊपर इंसेक्टिसाइड स्प्रे करके उस मावा को कंट्रोल करना है। बगल में मेज़ है, उसके ऊपर एफिड है, उस एफिड को कंट्रोल में रखना है। उसके कपास या मेज़ वाले बाजू से हमको 10 फीट की इंसेक्ट नेट लगानी है।
ताकि ये पौधा, ये जो इंसेक्ट है ये बहुत ऊंचाई से नहीं फ्लाई कर सकता है। और इसलिए यदि हम बगीचे के चारों तरफ से दो से तीन महीने तक इन दस, दस फीट ऊंचाई की सिर्फ इंसेक्ट नेट चारों बाजू से लगा देते हैं तो भी हम इंसेक्ट वेक्टर के मोमेंट को कंट्रोल करते हैं, उससे सीएमवी के प्रकोप से हम बच सकते हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये सारी मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस होने के बाद में आपने डिटेक्शन कर लिया, सब कुछ किया, इसके बाद में आखिरी जो तरीका है पौधे के ऊपर इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करना है, क्योंकि सीएमवी के प्रकोप का कल्प्रिट ये मावा है, तुड़तुड़ा है, सफ़ेद मक्खी है, थ्रिप्स है, जो इसको फैलाते हैं। इन कीड़ों के ऊपर यदि हम नियंत्रण रखते हैं तो सीएमवी नियंत्रण में रहता है। इसलिए जब हमें पहला पौधा दिखा, मान के चलिए कि आप जुलाई के महीने में हैं और इसमें कीड़ों की संख्या बहुत ज़्यादा है, तो आपको हर हफ्ते इंसेक्टिसाइड का प्रिवेंटिव स्प्रे करना है। तो फिर क्या स्प्रे आप करेंगे? इमिडाक्लोप्रिड है 10 एम एल पंद्रह लीटर पानी में, एसिफेट पाउडर 15 से 20 ग्राम 15 लीटर पानी में, नीम ऑयल है या मैक एडजॉल जैसा सॉल्वेंट है, इस प्रकार का मिक्सचर आप बना के पौधे के ऊपर स्प्रे कर सकते हैं। दूसरा स्प्रे कर सकते हैं आप डाइफेंथ्यूरॉन है, इसको आप आठ, सात से आठ ग्राम पंद्रह लीटर पानी में, फिर से उसके साथ एसिफेट पाउडर लेना है, फिर से उसके साथ नीम ऑयल लेना है, इसका स्प्रे लगाना है। जैसे कि फ्लोनिकामाइड है, आप उससे सात से आठ ग्राम पंद्रह लीटर पानी में ले सकते हैं और उसके साथ एसिफेट पाउडर ले सकते हैं, निम्बोली नीम ऑयल ले सकते हैं। इस प्रकार से जो Jain Irrigation के माध्यम से आपको सीएमवी के मैनेजमेंट का ये मॉडल ये दिया है, शेड्यूल दिया है, उस शेड्यूल को यदि आप फॉलो करते हैं और इंसेक्ट के ऊपर आप कंट्रोल रखते हैं तो सीएमवी का प्रकोप हम कंट्रोल में रख सकते हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट बात है कि बहुत सारे किसान बंधु ये पौधे जो सीएमवी के हैं उनको लगता है ये दुरुस्त होंगे या अच्छे होंगे, ऐसा नहीं होता है। वातावरण बदलने के बाद में, तापमान बढ़ने के बाद में सीएमवी का पौधा अपने आप बढ़ना शुरू करता है। फिर कोई आके आपको बोलता है कि ये अलाना फलाना औषध डाला और इसलिए सीएमवी का पौधा दुरुस्त हो गया, ऐसे नहीं होता है। एक बार केले के पौधे में कुकुम्बर मोज़ेक वायरस एंट्री कर दिया तो पौधे के बाहर नहीं निकलता है। वातावरण बदला, पौधा बढ़ेगा, उसका स्टेम मोटा होगा, पत्ते अच्छे निकलेंगे, बंच भी डालेगा, उसको बहुत अच्छी बंच की डंठल भी आएगी, लेकिन उसके जो केले हैं एकदम छोटे-छोटे आएंगे, डिफॉर्म आएंगे, मार्केट में बेचे नहीं जाएंगे। लेकिन हम साल भर सीएमवी की जोपासना उसको साल भर हमारे खेत में रखेंगे और सीएमवी को फिर से बढ़ाएंगे। इसलिए सीएमवी के निर-, निर्मूलन के लिए, सीएमवी के कंट्रोल के लिए हम सारे किसान बंधु, केला किसान बंधु को सीरियस मोड पे बात करनी है, सीरियस मोड पे काम करना है। एक शिवार एक फवारनी, मतलब गांव का पूर्व दिशा वाला हिस्सा है तो सारे किसानों ने स्प्रे करना चाहिए इंसेक्टिसाइड का, पश्चिम वाले ने दूसरे दिन करना चाहिए, अ, उत्तर वाले ने तीसरे दिन करना चाहिए, दक्षिण वाले ने चौथे दिन करना चाहिए। मतलब सारे किसान बंधु गांव के लेवल के ऊपर यदि हम इसके मैनेजमेंट को अच्छी तरह से करें तो हम सीएमवी से डेफिनेटली राहत मिला सकते हैं। एक किसान बंधु करता है, दूसरा किसान बंधु नहीं करता है तो सीएमवी बढ़ते चलेगा। तन मुक्त शिवार मतलब पूरे केला के शिवार में कोई खरपतवार नहीं होना है। आप वीडीसाइड मार के रास्ते के तरफ से, बाउंड्री के तरफ, ऊपर के सब घास को आप मिटा दीजिए तो कहाँ सीएमवी जाएगा। कुछ किसान बंधु कहते हैं कि घास रखने से सीएमवी नहीं आता है, गलत बात है। घास जो है, जैसे लोनिया नाम का घास है तो ये सीएमवी का होस्ट नहीं है, लेकिन यदि आप सीएमवी के होस्ट को बढ़ाएंगे तो सीएमवी का प्रकोप बढ़ेगा। इसलिए ऐसा स्टैंडर्ड हम नहीं कर कह सकते कि घास रखने से सीएमवी कंट्रोल होता है, ऐसी बात नहीं है। किस प्रकार का घास आपके खेत में है उसके ऊपर सीएमवी आना या नहीं आना डिपेंड करता है। कुछ किसान बंधु को लगता है कि सीएमवी अपने आप चले जाता है, ऐसे भी नहीं होता है। कुछ किसान बंधु को लगता है कि सीएमवी पौधे उखाड़ के फेंकने से फैलता है, ये भी गलत है। इसीलिए इन्फेक्टेड पौधे को निकालना, खरपतवार का नियंत्रण रखना, कीड़ों का नियंत्रण रखना और नियमित रूप से केले के ऊपर हर हफ्ते ऐसे दो से ढाई महीने तक आठ से दस स्प्रे और सीएमवी आने के बाद में हर छः दिन में महीने में पाँच स्प्रे, इस प्रकार से इंसेक्टिसाइड और इंसेक्ट रिपेलेंट का स्प्रे यदि हम करते हैं तो सीएमवी से राहत मिला सकते हैं। और इसी के साथ जो भी हमारा एक पच्चीस तीस साल का इसके ऊपर का अनुभव है, कई सारे किसान बंधु इसको बहुत अच्छी तरह से मैनेज कर रहे हैं। हमारे योगेश पाटिल दापोरा पच्चीस साल से सीएमवी को मैनेज कर रहे हैं, हमारा तांदलवाड़ी जैसा विलेज सीएमवी को मैनेज कर रहा है। तो गांव के लेवल पे इसका मैनेजमेंट करे और सीएमवी से राहत मिलाए, इसी शुभकामना के साथ मैं रुकता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।